में अब बारी है दूसरे मैनेजमेंट से बातचीत करने की। Rushil Decor आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं। कंपनी यहाँ पर लैमिनेट शीट, फाइबर बोर्ड और एमडीएफ शीट जैसे प्रोडक्ट्स बनाती है। कंपनी के दूसरे तिमाही के नतीजे जो आए हैं वो मिले जुले रहे हैं। आय की बात करें, सालाना करीब बारह परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर दर्ज हुई है, मुनाफा दस परसेंट से ज़्यादा रहा है। मार्जिन में थोड़ी सी कमी देखने को मिली है और मैनेजमेंट से हम नतीजों के साथ साथ फेस्टिव सीजन को लेकर भी क्या तैयारियां हैं बातचीत करेंगे। एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के लिए यहाँ पर आय और मार्जिन का आउटलुक क्या रहने वाला है, इस पर बात करने के लिए Rushil Decor के MD Rushil Thakkar हमारे साथ जुड़ गए हैं। आपका स्वागत है इस खास पेशकश में। तो पहले आउटलुक के बारे में जानना चाहेंगे। एफ वाई ट्वेंटी सिक्स अगर मैं रेवेन्यूज़ के लिहाज से, मार्जिन के लिहाज से पूछना चाहूँ तो कैसा उभरता हुआ आप देख रहे हैं?
नमस्ते। हमारे लिए फाइनेंशियल ईयर 26 एक बहुत स्पेशल रहने वाला है, क्योंकि हमारे जो नए प्रोजेक्ट है वो भी सारे एक तरीके से ऑनलाइन हो जाएंगे। तो हमारे लिए वो एक बहुत बेहतरीन साल हमें अभी दिख रहा है। मार्जिन्स की बात करें तो करीबन अभी जो हमारा इंटरनल स्ट्रेटजी है उसके हिसाब से हमारा मार्जिन, एबिटा मार्जिन करीबन ग्यारह से तेरह परसेंट के आसपास रहेगा। और कंपनी की रेवेन्यूज की बात करेंगे तो वो बढ़ के फोर डिजिट लेटर्स में चले जाएंगे।
ये, ये आ, मेरे ख्याल से काफ़ी उम्दा बात जो आपने कही है, लेकिन आ, इसके अलावा अगर हम डिमांड सिनेरियो पर फोकस करना चाहें तो डिमांड सिनेरियो में ऐसा क्या बदला है आ, जो आप नया उभरता हुआ देख रहे हैं? साथ ही फेस्टिव सीजन की अगर हम बात करें आ, तो यहाँ किस तरह से डिमांड पैन आउट होती हुई आप देख रहे हैं?
पहले फेस्टिव सीजन की बात करते हैं तो इंडिया की एक इमोशन है कि दिवाली हो गया या वैसे कितने सारे हमारे त्योहार होते हैं कि उस वक्त सबको अपना घर फर्निश चाहिए, रेडी चाहिए और शिफ्ट होने के लिए रेडी होना चाहिए। तो हमारे हमारे बिजनेस में एक जो फेस्टिव सीजन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और हमारे सबसे ज्यादा प्रोडक्ट का सेल्स भी उसी वक्त हम लोग दर्ज करते हैं। तो अभी ये जैसे हम देख सकते हैं कि दिवाली से लेके अभी होली धुलेटी तक का पूरा सीजन वैसा रहेगा कि जो कोई ना क्यों कोई त्योहार से भरपूर रहेगा और हमारे लिए वो एक अपॉर्चुनिटी के जैसे बहुत एक अच्छी तरीके से हम देखते हैं। और उसी के साथ हमारा दो और क्वार्टर भी उसकी वजह से बहुत बेहतरीन रहेगा।
ये बताइएगा, किसी भी तरह के कंसर्न्स डिलेज को लेकर गांधीनगर एक्सपेंशन जो कर रहे हैं लैमिनेट्स के लिए, आ, आ, क्या वो अभी ऑपरेशनल हो चुका है? पोटेंशियल रेवेन्यू इम्पैक्ट इससे क्या आता हुआ दिखाई देगा?
नहीं, अभी लॉजिस्टिक्स की वजह से जो हमारी मशीन आउट ऑफ इंडिया से आने वाली थी वो सारी थोड़ी डिले चल रही है, जिसकी वजह से हमारा वो ऑपरेशन अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। हमारा ऑपरेशन स्टार्ट होना एक्सपेक्टेड है मार्च में। और ईयर के रेवेन्यू पोटेंशियल्स देखें तो करीबन सौ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू हम लोग उससे दर्ज करेंगे।
चलिए यहाँ पर कुछ और सवाल भी पूछना चाहेंगे आपसे। रॉ मटेरियल्स को लेकर कोई कॉस्ट प्रेशर्स जो कि आप फेस कर रहे हो, आउटलुक क्या, क्या आपको लग रहा है रॉ मटेरियल प्राइसेस का उभरता हुआ आ रहा है?
अभी हम एमडीएफ बिजनेस की बात करें तो हमारा मेजर रॉ मटेरियल वुड होता है और वुड में हमारा थोड़ा प्राइसिंग प्रेशर चल रहा है, जिसकी वजह से हमने सेल्स पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो फर्स्ट प्राइस हाइक लेने का डिसीजन लास्ट सैटरडे ले लिया है, जो करीबन 2% टू 7% के रेंज में होगा प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट। और बाकी सारे बिजनेसेस की बात करें तो लेमिनेट और पीवीसी में अभी कोई ऐसा प्राइस हाइक हमें दिखता नजर नहीं आ रहा है, तो उसमें अभी प्राइस स्टेबिलिटी रहेगी। बाकी जो हमारा एमडीएफ बिजनेस है उसमें हमने फर्स्ट प्राइस हाइक ले लिया है।
चलिए, अच्छा लगा आपसे बातचीत करके, धन्यवाद समय निकाला और तमाम पहलुओं पर अपनी राय रखी। हमारे साथ जो हमारे आज के मेहमान हैं जुड़ते हैं उनसे और विवेक बताइएगा, बंधन बैंक से पहले बातचीत हुई, उसके बाद rushil decor आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, वैल्यूएशन वाइज दोनों ही स्टॉक्स अच्छे लग रहे हैं। इनफैक्ट आप पहला जो स्टॉक था बंधन बैंक, रिजल्ट्स अच्छे आए और उसका नतीजा आप हम लोग देख रहे हैं। अच्छा खासा बाउंस बैक आपको स्टॉक में देखने को मिल रहा है और स्टॉक करीबन 10 से लेके 11% के बीच में ही है जो इसका पीई है। तो हाँ, बंधन बैंक में एक इशू ये था कि काफी मैनेजमेंट साइड और एनपीए साइड का इश्यूज था और एनपीए साइड का इशू अभी तक पूरा गया नहीं है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि जैसे आरबीएल बैंक का एक जमाने में था वैसा ही इसमें हो रहा है और ट्रेंड धीरे धीरे जैसे जैसे क्लीनिंग अप हो जाएगा मुझे लगता है कि बैंक अच्छा करेगा। सिमिलर सिचुएशन rushil decor, ये छोटा सा कंपनी है, इनफैक्ट एक माइक्रो कैप है, आप समझ लीजिए हजार करोड़ के नीचे का मार्केट कैप है इसका। तो वैल्यूएशन वाइज आप अगर पीयर ग्रुप से कंपेयर करो तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और जो मैनेजमेंट का टोन और टेनर था वो पॉजिटिव साउंड कर रहा है। तो इस बेसिस पे आप इधर थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हो, लेकिन क्योंकि माइक्रो कैप कंपनी है इसके लिए आपको थोड़ा सा सावधानी से भी ट्रेड करना होगा।
ऑलराइट, तो ये है स्टॉक स्पेसिफिक ट्रैजेक्टरी पर सलाह और विवेक इसी।